Jeko मा तमारो पहलो दिवस के वो रही होतो आने शूँ करियू होती। Jeko मा तमने कई-कई facilities जिछे प्रोड़कर वाम आवेचे। Jeko मा तमारी job profile शूँ वही आने तमारू काम basically शूँ वही छे। दरेक सवर आपणने 2 विकलप आपती हो छे। पहलो, सूता रहो औने सपना जुओ, बीजो, जागो औने ए सपनाओ पूरा करो नमस्कार मित्रो, हुँ अनिरुच्सी गोहिल तमारू बदानों हारदिक स्वागत करो छुँ आजे आपने एक एवा एंजीनियर नी वाद करवा जही रहा छे, के जेमने जेटको एटले के गुजरात एनर्जी ट्रांस्मिशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड मा जूनियर एंजीनियर एटले के क्लास टू ओफिसर बनवानों सपनू जोयू अने एने साकार करियू हुँ स्वागत करवा मागो छू मोहमद अयाज नू के जेटको मा अत्यारे जूनियर एंजीनियर एटले के क्लास टू ओफिसर तरीके फरज बजावी रहा छे तो अयाज स्वागत छे तमारू तो आयाज हमने एजनाव के तमें पहले ती नकी कर यो तू के एंजीनिरिंगर कर जो अने सरह आू पेला थी डिसिजन न तूमारो के पैला थी एंजीनिरिंगर कर बू छे केम के मारा घरे थी मने को ihan कोई एक एक एधूकेशन पास यह पाछा डेलो फोर्स न तू कर वने मन तो आयाज तम्हें पहला तो एक हो कि तम्हें कई कोलेज मा थी पास आउट करिए और ने कई यर मा तम्हें पास आउट करिए उसाइब गुधरा रेतो तो मारा फादर ज्यान सर्विस करता था तो जारे मारा 12th कंप्लीट थी हो एना पचित यहां एक सेल्फानेंस कोलेज करिए यहां पास भी काराण होकर मैं इलेक्टिकल केम लीदु अने इलेक्टिकल ब्रांच मा मैं एंजिदरीं कॉलेज टुवा टुवा विलेज वर दिस कॉलेज इस लोकेटेड तो आप जे एंजिदरीं कॉलेज टुवा शे त्या में जे गोधरानी नज्जीक छे गाम 20- क्या मैं ग्रेजुएशन मारो कम्प्लेट करूँ इलेक्टिकल एंजिदरीन मा अने हुँ बेजा सत्तर मा पास आउट तो पहला तो यह जणावो के जेटको मा तमारो पहलो दिवस के वो रहयो हो तो अने शू करियो हो तू जटको मा मारी जवानिंग अती ए दिवसे पहला दिवस जारे हूँ आजर थी हो त्यारे सवती पहला तो स्टाफ जोड़े मारो इंट्रोडक्शन सारू थे हूँ बद्धा जे इलेक्टिकल असिस्टन त्यां हो अँछे तिया हमारे डेप्यूटे एंजिनर हो छे ने बीजा आपने ट्रांस्फोर्मर आपने मशीन बढ़िये शिये शर्किट ब्रेकर आइसोलेटर्स एवधी वस्तु त्या मने बताई अन्ने अमारा एक्स्पिरेंट ने जणाओ के जेटको मा तमारी जोब प्रोफाइल शूवई अन्ने तमारू काम बेसिकली शूवई छूवई छ जेटको मा सरुमारी जोब प्रोफाइल शूवई शूवई निछे अन्ने डारेक 220 वी substation मा एटलीस चार शूवई ओछेए अन्ने शूवई छीप जीघ नव जो वर्किग आर्स होई छे एट आर्स पशीच चेंज थती होई अन्ने ए एट आर्स धर्मियान सबस्टेशन मां जेटला भी आफेस थता हो छे जे भी वस्तु कोई भी लाइन ट्रिप थती होए कि जो कोई भी रिलेटेड पॉल्ट आयो के कसु भी था यू यू बद्धी महाईती कलेक करी ने डेप्यूटे एंजिनर ने महाईती आपवानू काम हो छी शिव्ट जेए जेटको मां वर्क एनवायरमेंट के होए छे इले के स्टाफ सपोर्टी होई छे के नथी होतो हो हमारी जे सप्टसिन मां जे स्टाफ छे ओरड़ी वा अवा नोलेज़ेबल शे अमनी पास सारव एव एक्सपीरेंस छे जयरे कोई नहीं जी तिया जाए खासओ एव एव तो तमने घंवादू जानमा बले शेमना उपर थी एटले सफोर्ट नहीं बाद करूं तो सपोर्ट बहुँ सरस हो छे जैटकों मां। तो जैटकों मां तमारी मुख्यत्वे जाबदारियों शोषू हो इछे हैं? आम तो जटकों मां घणी बदी काम काज होचे जारे काम आवाए त्यारे पन मुख्यत में हुँ जवाबदारी एक मेन जवाबदारी नवाद कर उते हमां एक लाइन क्लियरंस परमिट बहु इंपोर्टेंट पार्ट प्ले करें चेहीं ए वस्तु ए छे कि फोर एक्जामपल क पनावानों जवाबदारी वादु काम शे श्ट जेहिव जिए अनदर मा आवा जहे अज़े ओफीसर जेट को मा तमने कई-कई फैसिलिटी जए छे प्रवाइड करवा मा आवे छे तमने एक वहिकल मा जशियल जो तमने कोई द्यूटी पर जदा हो तर तमने वहिकल प्रव झारे तमें खर्चों मेडिकल नौ आवता होई तो जटकों मो ऑफिसर्स आने इमने उपर डिपेंडेंटन्ट होई आज यह भी मेडिकल खर्चों जो ओए अख्चों पे अग्वोच जटकों पेकरे शे नहें अचों पाए इस सारी फैसिलिटी चे जटकों होई ने उफीसर होई के मना डिपेंडेंटस नूँ तो एमां मोस्ट अपडे सेविंग आपड़ी जे चे ए मेडिकल पाछल चाले जती होई चे पड़ अहीं जेछे ए जेटको मां मेडिकल फेसिलीटी आपे ऑफीसर और अने डिपेंडेंटस ने तो मने लागे चे के मेडिकल फे चुकिया ची एज बस्तु जारे प्रेक्टिकल मां जोवा मला चे ने तो ये सारो वो साटिस्फेक्शन आपतू होचे अन्य जो जटको मांउं एंजिनर नी हैरर की नी बात करू तो जूनेर एंजिनर पछी प्रमोशन थाथे डेप्यूटी एंजिनर मां डेप्यूटी एंज एकज़्ःत,इस जटको Èंजिनर मां घधिकल पछी सुपरेटेंडी इंजनर मां आने सूपरेटेंड इंजिनर पछी एडिसनल चीफ एंजिनर और पछी यावा ची ची एंजिनर तो आ रखी एंजिनर नी हैरर की हो छिए। एक सरकारी अधिकारी तरीक है लोगं कई करता हो है कि आर यो जो आवयाज एनने मेहनत करी अने आगणवधियो तमारे लोको एमना बाड़कों ने भी आवरी वस्तु कहता होई छे ए वस्तु तुड़ीक इंस्पिरिशनल लागे छे कि लोको तमाली वात करे छे अने लोको इच्छे छे के मना बाड़क भी आयाज जेऊ करे आवस्तु मने खणी सारी लागे छे लास्ट मा तमें हमारा फ्यूचर आस्परेंट्स ने कोई एक मेसेज आपवा मांगता होई अथवा एक तीप आपवा मांगता होई तो एशू खुबज सरस वात करी के शूँ वाजवू ए ना करता शूँ ना वाजवू ए वदारे इंपोर्टन्ट छे इंगलिश मा पण एक खुबज सरस वाकिया छे के the ability to simplify means eliminate unnecessary so that necessary may speak तमारे शूँ ना वाजवू ए जो तमें eliminate करी दियो तो तमारो पाथ जे छे ए खुबज क्लियर अने सिंपल बनी जशे आज साथे आपने आ शेशन समाप्त करिये छे थेंक्यू सो मज धनिवाद